हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करता हूं आप लोग अच्छे होंगे। आज मैं आपको इस वीडियो में अगर आपके पास कोई भी आपके पास जो ट्रैवल रिस्ट्रिक्शन होता है, यानी कि आप सऊदी अरब से बाहर नहीं जा सकते, उसकी रिपोर्ट अगर आपको चेक करनी है तो वो रिपोर्ट आप किस तरीके से चेक कर सकते हैं। देखिए, बहुत सारे ऐसे चीज़ें होती हैं जिसकी वजह से आपके पास ट्रैवल रिस्ट्रिक्शन आपके पास लग जाता है, उसके बाद आप सऊदी अरब से कहीं भी ट्रैवल नहीं कर सकते। वो यह हो जाता है कि आपने कोई सा मोबाइल का जो आप सिम यूज करते हैं उसका बिल बकाया हो गया तो उसकी वजह से लग जाता है, या कफील से कुछ अनबन हो गई उसकी वजह से, या कंपनी की वजह से, किसी भी कोई ऐसी चीज़ होती है जिसकी वजह से आपके पास ट्रैवल रिस्ट्रिक्शन आपके पास लग जाता है, उसके बाद आप सऊदी अरब से बाहर नहीं जा सकते हैं। तो ये आपको किस तरीके से चेक करना है, कैसे चेक करना है, सारी चीज़ें मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करके वीडियो को लाइक शेयर जरूर करें। तो दोस्तों, जितने भी यहाँ सऊदी अरब में जो भी काम करता है, आप चाहे कंपनी में काम करते हो या आप कफील के पास काम करते हो या आप बाहर काम करते हैं, अगर आपने जैसे कोई सिम आपने निकाला और उसका बिल आपने नहीं पे किया है और किसी वजह से आप भूल गए, कुछ भी हो गया और उस सिम आपकी बंद हो गई और आपने बिल नहीं पे किया है, तो आपके ऊपर ट्रैवल बैन लग जाएगा। आप सऊदी अरब से बाहर नहीं जा सकते जब तक आप उसको पे नहीं कर दें या उस पैसे को आप भर नहीं देंगे। इसकी वजह से बहुत सारे भाई जिनको पता ही नहीं होता कि भाई हम किस तरीके, ये छोटी-छोटी चीजें होती हैं जो आप खुद से भी अपने ही मोबाइल पे चेक कर सकते हैं, क्योंकि यहाँ पर जितने भी लोग रहते हैं ज़्यादातर लोगों के पास अबशर होता है, क्योंकि आप इकामा बनवाएंगे तो आपके पास अबशर होता ही है। और अबशर बनवाने के लिए जब आप सऊदी अरब आ जाते हैं तो आपको एयरपोर्ट पे एक बॉर्डर नंबर दिया जाता है। वो बॉर्डर नंबर अब जो है आपके पासपोर्ट पे पहले स्टिकर वाला वीज़ा लगता था तो उस पर लिख देते थे, तो अब तो पेपर वाला वीज़ा मिलता है तो उस पर लिखा नहीं जाता। तो बॉर्डर नंबर कैसे चेक करना है वो मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में बता दूंगा, लेकिन इसमें मैं आपको बता दूंगा कि आपको travel ban kaise check करना है कि आपके ऊपर कोई ट्रैवल बैन लगा है या नहीं लगा है। बहुत आसान तरीका है, सिंपल सा तरीका, आपको जा करके जैसे मैं बताने वाला हूँ वैसे आप जा करके चेक कर लेंगे। तो चलिए चलते हैं मोबाइल की स्क्रीन पर।
हाँ जी दोस्तों, तो आपको अपना absher का जो अकाउंट है उसको ओपन कर लेना है। absher आपको ऐप वाला नहीं ओपन करना है, absher आपको गूगल से जा कर के ओपन करना है। ये तो मेरे भाइयों को बहुत सारे पता ही होता है कि हम गूगल में जा कर के absher सर्च करेंगे। absher सर्च करने के बाद जो पहली वेबसाइट आती है आप उस पर क्लिक करेंगे और अपना यूज़र नेम पासवर्ड डाल करके फिर ओटीपी डाल करके, जब आप ओटीपी डालेंगे तो आपके पास कुछ इस तरह का इंटरफेस आपको देखने को मिल जाएगा। तो यही मैं तरीका आपको बताने वाला हूँ कि किस तरीके से आपको जो अपना रिपोर्ट है जिसे ट्रैवल बैन बोलते हैं या ट्रैवल रिस्ट्रिक्शन बोलते हैं, वो किस तरीके से आप चेक कर सकते हैं। तो देखिए, जब आपके पास कुछ इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा तो आप यहाँ से मैं दो तरीके आपको बता दूंगा जिससे आपको आसानी हो जाएगी। सबसे पहले आपको नीचे आ जाना, यहाँ पर लिखा होता है अदर सर्विस, तो यहाँ पर आपको अदर सर्विस में यहाँ पर ऑप्शन मिल जाते हैं। यहाँ पर देखिए लिखा हुआ है absher रिपोर्ट, ये अभी नया ऐड हुआ है इसमें।
और उसके बाद आपको vehicle ownership transfer, online plate auction, फिर उसके बाद लिखा हुआ है service suspension and travel restriction, ये आपको ऑप्शन मिल जाता है यहाँ पर। तो आपको करना क्या है, आपको इसी पे क्लिक कर देना है। जब आप इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर लिखा हुआ है, देखो दो, यहाँ पर दो ऑप्शन होते हैं, service restriction, inquiry service. This service allow individual to inquiry about the extension of restriction on access service and view the association detail. तो ये एक तरीका हो जाता है आप यहाँ से, लेकिन जो आपका ट्रैवल बैन वाला होता है वो यहाँ लिखा travel restriction and general inquiry service. तो यहाँ पर लिखा हुआ है, नीचे आप दूसरे नंबर पे यहाँ पर देखिए, यहाँ पर ये लिखा हुआ है। आपको लिखा करना क्या है, यहाँ पर लिखा हुआ है स्टार्ट सर्विस, तो आपको स्टार्ट सर्विस पे क्लिक कर देना है। जब आप स्टार्ट सर्विस पे लिखा होगा तो यहाँ पर आपको कुछ पढ़ने को मिल जाएगा कि ये ये सर्विस किस लिए है, किस लिए रजिस्ट्रेशन होती है, सारी यहाँ पर डिटेल लिखी हुई है। आपको यहाँ पर लिखा हुआ प्रोसीड, तो आपको प्रोसीड पे क्लिक कर देना है। जब आप प्रोसीड पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पर लिखा हुआ है, देखिए यहाँ पर लिखा हुआ है there is no generalisation report register against you. इसका मतलब क्या हुआ है कि आपके खिलाफ कोई भी यहाँ सऊदी अरब में कोई भी रिपोर्ट नहीं है। This service enable to inquiry about the travel restriction और generalisation against them and view the association detail. तो यहाँ पर आपको मिल जाएगा कि आपके ऊपर कोई भी रिस्ट्रिक्शन वो नहीं है। तो यहाँ पर फिर से मैं प्रोसीड करता हूँ, फिर वही दिखा रहा है। अगर आपके पास होगा तो यहाँ पर लिख के आ जाएगा, वो आपको इंग्लिश में लिख के देंगे। तो आपको करना क्या, सिंपल सा, इस अगर आपको इंग्लिश नहीं पढ़नी आती है तो इसका आपको स्क्रीनशॉट लेना है और गूगल प्ले स्टोर, गूगल जो ट्रांसलेटर होता है वो वहाँ जा कर के इसको आपको चेक कर लेना है कि भाई यहाँ पर क्या लिखा हुआ है। आप हिंदी, उर्दू जिस भी भाषा आपकी आती हो उस भाषा में इसको ट्रांसलेट कर लेना है। तो यहाँ पर देखिए मैंने जहाँ पर अपना ही चेक किया है तो यहाँ पर मुझे कोई भी ट्रैवल बैन मुझे नहीं दिखा रहा है क्योंकि मेरे पर कोई भी केस नहीं है। लेकिन जिन भाइयों के ऊपर केस होता है उनको लगता है कि हमने कोई गलती की है या हमने कोई बिल नहीं भरा या हमने कफील से कोई दिक्कत हुई या कंपनी से कोई दिक्कत हुई, जिसकी वजह से हो सकता है कि हमारे ऊपर बैन लग गया हो, या हमने किसी भी सिम का या किसी भी किस्त, जो बहुत सारे यहाँ पर पैसे किस्त पे लेते हैं या किस्त पे वो मोबाइल सोबाइल जो भी ख़रीदते हैं उसकी वजह से अगर पे नहीं करते तो उनको दिक्कत होती है। तो आपको करना क्या, इसी तरीके से आपको आकर के और चेक कर लेना है। तो बहुत सिंपल सा तरीका है। नेक्स्ट वीडियो मेरी जो आने वाली है वो आने वाली है बॉर्डर नंबर, क्योंकि जितने भी मेरे नए भाई अब यहाँ पर आ रहे हैं उनके पासपोर्ट पे अब स्टिकर वाला वीज़ा लगता नहीं, तो उनको वीज़ा मिलता है पेपर वाला ए फोर का। तो ए फोर पे आपको बहुत सारे बॉर्डर नंबर नहीं मिलेगा, तो बॉर्डर नंबर आपको किस तरीके से निकालना है, कैसे निकालना है, उसके लिए नेक्स्ट वीडियो मेरी आए आ जाएगी। अगर आप इंटरेस्टेड हैं तो कमेंट भी कर सकते हैं कि भाई मुझे इस पर वीडियो चाहिए, तो उसको मैं एक दो, एक से दो दिन में अपलोड भी कर दूंगा। तो उम्मीद करता हूँ वीडियो पसंद आएगी। अगर वीडियो पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस करके वीडियो को लाइक शेयर जरूर करें।